जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, आप सभी का स्वागत है samadhanstudy यूट्यूब चैनल में और आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सेशन और आपके आगामी एग्जाम के लिए एक शानदार सा सेशन और बेहतर सी चीज़ें आप सभी को प्रोवाइड किया जा रहा है। तो चलिए आप सभी लोग जो है जल्दी से जल्दी हमारी इस बेहतरीन सी और शानदार सी Chemistry की क्लास को ज्वाइन करें, जो आपकी आगामी एग्जाम में एक महत्वपूर्ण जो है भूमिका निभाने वाली है। तो साथियों, आज हम लोग कर रहे हैं पार्ट वन। जो पार्ट वन में मैं क्वेश्चन करवाऊंगा पी ब्लॉक से रिलेटेड आपके क्वेश्चन, और आपको यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। ठीक है साथियों, चर्चा करेंगे हम लोग, चाहे ANM हो चाहे आपका, अ, PBFT, एम्स के जो भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहा है उनके लिए एक महत्वपूर्ण जो है सेशन होने वाला है। साथियों, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, देखिएगा क्या बोला गया है। पी ब्लॉक के तत्व अंतिम इलेक्ट्रॉन पी कक्षा में जाता है, इसका संयोजी कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। क्या हो सकता है इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास? आपका N S two N P six ये हो सकता है, या फिर होगा आपका N S two N P one minus six. तो देखिए मैं आपको बता दूं आंसर ही राइट आंसर होगा साथियों N S two N P one minus six H के अतिरिक्त जो ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है ये आपका राइट आंसर होने वाला है। और साथियों, जितने भी साथी हमारी इस क्लास को देख रहे हैं, साथियों क्लास को शेयर करिएगा ताकि हर बच्चा इस बार सिलेक्शन ले ले और सर हर बच्चा इस बार सीख पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, आवर्त सारणी में पी ब्लॉक के तत्व के छठा समूह का जो है अंक अंकन है थर्टीन से लेकर सिक्सटीन, ट्वेल्व से लेकर सेवनटीन, ट्वेल्व से लेकर फिफ्टीन या फिर थर्टीन से लेकर एटीन होगा। तो देखिएगा साथियों, नोट करिएगा क्या बोला है कि आवर्त सारणी में पी ब्लॉक के तत्वों का जो छह समूह है उसका जो है आपका बात करें अंकन की तो वह थर्टीन से लेकर क्या होगा एटीन। तो आपका जो राइट आंसर होगा क्या ऑप्शन नंबर डी होने वाला है क्या? तो साथियों आप सभी का अगर आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर डी तो बिल्कुल सही होगा। समूह थर्टीन से फोर्टीन का संयोजी कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होने वाला है? तो साथियों आप लोग बता सकते हैं कि समूह थर्टीन से लेकर फोर्टीन का संयोजी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की बात करें तो क्या होगा, N S two N P one होने वाला है। तो क्या हो सकता है? तो साथियों जो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट दिया है क्या N S two N P one N S two N P two, option number A इसका राइट आंसर होगा। साथियों बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की कि पी ब्लॉक के एक तत्व द्वारा संयोजी आ, जो है सॉरी पी ब्लॉक के तत्व द्वारा दर्शाई जाने वाली अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था है। संयोजी इलेक्ट्रॉनों की कुल संख्या के समान, संयोजी इलेक्ट्रॉन की कुल संख्या से अधिक, संयोजी इलेक्ट्रॉन की कुल संख्या से कम या उपयुक्त में से कोई भी नहीं। क्या हो सकता है? तो पी ब्लॉक के तत्वों का, ठीक है, या तत्वों के द्वारा प्रदर्शित अधिकतम जो है ऑक्सीकरण अवस्था इन तत्वों की संयोजकता इलेक्ट्रॉनिक जो है, जो ऑप्शन नंबर ए है, संयोजिक इलेक्ट्रॉनों की कुल संख्या के समान। तो साथियों ऑप्शन नंबर क्या है, ए करेक्ट आंसर है। क्या साथियों आप सभी को सेशन समझ आ रहा है क्या? अगर सेशन समझ आ रहा होगा तो सेशन को शेयर भी करना है, ठीक है, और लाइक भी करना है। देखिए पी ब्लॉक तत्व की संभावित ऑक्सीकरण संख्या आवर्त सारणी के दाईं ओर बढ़ाने पर घटती है, आवर्त सारणी के दाएं ओर बढ़ाने पर बढ़ती है, समूह में नीचे पहले बढ़ती है फिर घटती है, या समूह में नीचे पहले घटती है फिर बढ़ती है। तो क्या आंसर हो सकता है? तो साथियों आवर्त सारणी में दाईं ओर जाने पर पी ब्लॉक के तत्वों की जो है संभावित ऑक्सीकरण अवस्था क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो साथियों आपका जो राइट आंसर है क्या होगा, बाईं ओर जाने पर बढ़ जाती है। क्या बी आंसर आप सभी ने लगा पाएगा? साथियों डेफिनेटली अगर आप सभी का ऑप्शन नंबर बी है तो आपने राइट आंसर प्रयास किया है और सही और सत्य आंसर लगाया है। आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है कि बोरान कार्बन एवं इलेक्ट्रॉन परिवार में समूह के ऑक्सीकरण अवस्था किसके द्वारा अधिकतम स्थायी होती है? समूह में भारी तत्व होने के कारण, समूह में हल्के तत्व होने के कारण, आवर्त सारणी में भारी तत्व होने के कारण, या फिर आवर्त सारणी में हल्के तत्व होने के कारण। तो देखिए साथियों बात करें बोरान कार्बन नाइट्रोजन, ठीक है, कौन सी, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, नाइट्रोजन फैमिली कहते हैं। और समूह की ऑक्सीकरण अवस्था समूह में आने वाले हल्के तत्वों के लिए अधिक स्थायी होती है, ठीक है, हल्के तत्वों के लिए जो होने के कारण, मतलब आपका जो है ऑप्शन नंबर क्या है, बी ही इसका राइट आंसर होने वाला है। समझ आई? चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। देखिए आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि अत्यधिक सक्रिय धातु से अत्यधिक सक्रिय धातु एवं अधातु से बना यौगिक क्रमशः कहलाता है। ठीक है, क्रमशः क्या कहलाता है? संयोजी एवं आयनिक, आयनिक एवं सहयोजी, धात्विक एवं आयनिक या धात्विक एवं सहसंयोजी। बताइए जरा क्या आंसर है।
तो साथियों नोट डाउन करना है कि अत्यधिक सक्रिय धातु एवं अत्यधिक जो है सक्रिय धातुओं से क्रिया करके बना यौगिक, ठीक है, तो जो आपका ऑप्शन नंबर बी है क्या होगा, आयनिक एवं सहसंयोजी। तो साथियों बी आंसर नोट कर लेना, आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। क्या आप सभी ने लगा पाया है? जी हाँ साथियों, अगर आपने लगा पाया है तो आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। अधातु एवं धातु के ऑक्साइड, अधातु एवं धातु के ऑक्साइड सामान्यतः होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, सामान्यतः होते हैं। अम्लीय क्षारीय एवं उदासीन, अम्लीय क्षारीय, अम्लीय यो या फिर आपका उदासीन क्षारीय, या फिर होगा आपका उदासीन और क्षारीय होगा। तो अधात्विक ऑक्साइड अम्लीय या फिर उदासीन होते हैं। क्या होते हैं, या तो अम्लीय होंगे या फिर आपका उदासीन क्षारीय होंगे। तो साथियों राइट आंसर क्या ऑप्शन नंबर सी होने वाला है? जी हाँ साथियों, अगर आप सभी ने ही ऑप्शन नंबर सी लगाया है तो आपका राइट आंसर होगा, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में से, क्वेश्चन पढ़ लेते पहले कि निम्न में से किसके संदर्भ में पी ब्लॉक, ठीक है, किस ब्लॉक की बात कर रहे हैं कि पी ब्लॉक में प्रत्येक समूह का पहला सदस्य संगत समूह के अन्य सदस्यों से भिन्न है। तो देखिए आकार, ठीक है, किस तरीके से भिन्न है, तो देखिए नोट करना, आकार और अन्य गुण जो कि जो आकार पर निर्भर हो। जी हाँ साथियों, आपका जो राइट आंसर है वो यही होने वाला है। क्या है कि आपका पी ब्लॉक का प्रथम सदस्य अपने समूह के अन्य सदस्यों के या अन्य सदस्यों से आकार एवं अन्य गुणों से क्या होता है, भिन्न होता है। तो जो ए ही आपका क्या है, राइट आंसर है, ये आप सभी ने बखूबी लगा पाया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करते हैं कि पी ब्लॉक के या पी ब्लॉक में द्वितीयक आवर्त तत्व जो बोरान से प्रारंभ होता है, किससे साथियों, बोरान से प्रारंभ होता है, इसकी जो है अधिकतम संयोजकता सीमित रहती है, इसकी अत्यधिक जो है या अधिकतम संयोजकता सीमित रहती है। क्या आंसर है? तो पी ब्लॉक में द्वितीय आवर्त के तत्व जो कि बोरान से प्रारंभ होते हैं और इनकी अधिकतम संयोजकता चार तक क्या होती है, सीमित रहती है। तो साथियों आपका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी होने वाला है। कितना, फोर। ठीक है, तो क्या सी लगा पाए हैं सभी साथी? जी हाँ साथियों, आपने सी आंसर लगा पाया होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। पी ब्लॉक के पी ब्लॉक के तृतीय आवर्त के पी ब्लॉक के तृतीय आवर्त के तत्व जिनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास three S two three P N होता है, इनमें रिक्त थ्री डी कक्षक उपस्थित होते हैं, के मध्य पाए जाते हैं। तो इनके मध्य पाए जाते हैं, क्या पाए जाते हैं? तो थ्री पी तथा फोर एस ऊर्जा स्तर के मध्य, या फिर आपका थ्री एस तथा थ्री पी ऊर्जा स्तर के मध्य। क्या हो सकता है? सभी लोग जरा ध्यान दीजिएगा, सभी साथी नोट करिएगा कि थ्री पी तथा फोर एस ऊर्जा स्तर के मध्य आपका सही आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है साथियों, ये आप सभी लोग नोट डाउन करना, ये बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन था और ऐसे ही क्वेश्चन आपको CHEMISTRY को देखने में मिलने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट की बात करें कि किस कक्षक का उपयोग करते हुए तृतीय आवर्त के तत्व अपनी संयोजकता चार से अधिक बढ़ा सकते हैं। तो three D, four S, three P, four D क्या होगा साथियों? तो नोट करना कि डी कक्षकों का उपयोग करते हुए तृतीय आवर्त के जो है तत्व अपनी संयोजकता चार तक बढ़ा सकते हैं। कितनी? थ्री डी। तो आपका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा। क्या सभी लोगों ने कर पाए हैं? क्या डायरेक्टली आप सभी का ए आंसर है? तो साथियों अगर ए आंसर किया है तो बिल्कुल सही होने वाला है। देखिए पी ब्लॉक का प्रथम सदस्य उच्च संयोजकता से निम्न में से कौन से बंध को अपने जो है बंध को बनाने की क्षमता से भिन्न होता है? चलिएगा बताइए जरा कि पी ब्लॉक के किसी समूह का प्रथम सदस्य अन्य उच्च सदस्यों से पी पाई, ठीक है, क्या साथियों option number B P pi और जो है पी पाई बंध बहु बंध बनाने की सामर्थ्यता के कारण भिन्न होता है। तो जो बी आंसर है वो आपका सही होने वाला है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो पी ब्लॉक के भारी तत्व किस प्रकार के बंध बनाते हैं? तो पी ब्लॉक के भारी तत्व जो है आपका डी पाई, पी पाई तथा डी पाई और डी पाई प्रकार के बंध बनाते हैं। तो सी आंसर आपका सही होने वाला है। क्या राइट आंसर होगा? तो सी आंसर आपका करेक्ट होगा साथियों, ये आपको नोट डाउन करना है। अच्छा क्वेश्चन था। देखिए प्लस फाइव ऑक्सीकरण अवस्था में आपको बताना है क्या होने वाला है। तो एन ऑक्सो ऋणात्मक एन ओ थ्री बनाता है, ठीक, पी ऑक्सो ऋणात्मक पी ओ फोर बनाता है। तो जी हाँ साथियों, आपका दोनों ही बनाते हैं, तो सी आंसर करेक्ट होगा।
चलिए बढ़ेंगे आगे। बोला है कि बोरान केवल बी एफ फोर, ठीक है, बोरान केवल बी एफ फोर बनाता है जबकि एल्यूमिनियम बनाता है। अब बताइए, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। तो बोरान और बात करें क्या एल्यूमिनियम की, तो एल्यूमिनियम बनाएगा ए एल एफ सिक्स, ठीक, ए एल एफ सिक्स और कितने की पावर चढ़ जाएगी इस पर, थ्री की, ठीक है। तो जो आपका राइट आंसर बन जाएगा वो साथियों ऑप्शन नंबर बी बनेगा। सभी को नोट करना है साथियों, क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी बन जाएगा, ये आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बोरान किस रूप में नहीं पाया जाता है? बोरान किस रूप में नहीं पाया जाता है? तो बोरेक्स या फिर आपका करनाइट या फिर होगा आपका कॉर्नेलाइट या फिर आर्थोबोरिक। चलिए बताइए। तो साथियों आपका यह नहीं, नहीं पाया जाएगा सी को छोड़कर, ठीक है, मतलब सी प्रकार का नहीं पाया जाएगा। बोरेक्स भी होगा, काइनाइट भी होगा और आर्थोबोरिक्स भी होगा, ठीक है। के एल जो है के सी एल होगा, M G C L two और आपका, ठीक है, ये आपको होगा, ये ध्यान रखना है। चलिए तो नेक्स्ट की बात करें, क्या बोला गया है साथियों? बोला गया है कि निम्न में से कौन सी भूपर पट्टी पर पाए जाने वाली मुख्य धातु एवं तृतीय मुख्य तत्व है? चलिए बताइए। तो बोरान क्या है साथियों? एक खनिज होता है, तो ये नोट करना क्या होगा। चलिए तो आपका ऑप्शन नंबर क्या है, ए करेक्ट आंसर है, एल्यूमिनियम, ठीक। क्या है साथियों, एल्यूमिनियम आपका राइट आंसर होगा। एल्यूमिनियम का मुख्य खनिज क्या होगा? तो बॉक्साइट होगा, क्रायोलाइट होगा या फिर दोनों ही होगा। तो साथियों नोट करना, बॉक्साइट और क्रायोलाइट दोनों ही होगा। बॉक्साइट मतलब क्या है? तो A L two O three, ठीक, dot two H H two O. और क्रायोलाइट की बात करें तो N A three A L F six, ठीक। तो ये नोट करना, बहुत ही बेहतर सी चीज़ें आप सभी लोगों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे तो देखिए क्या बोला गया है। नेक्स्ट में बोला गया है कि समूह थर्टीन के तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है, मतलब एक रॉन्ग है, कौन सा रॉन्ग है? तो बोरेक्स एक एल्यूमिनियम आदर्श जैसे कोर बनाते हैं, जी नहीं। गैलिनियम एवं इंडियम में आदर्श गैस के अतिरिक्त टेन डी इलेक्ट्रॉनिक होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, नहीं। थैलियम के, थैलियम में आदर्श गैस अतिरिक्त फोर एफ एवं टेन डी इलेक्ट्रॉनिक अंतरिक्ष जो है आंतरिक कोर बनाते हैं, उपरोक्त में से कोई नहीं। जी हाँ साथियों, सभी गलत है, यहाँ पर कोई भी इससे संबंधित नहीं है, ठीक है, सही नहीं है तो डी ही होगा ना।
समझ पाए? आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखिए बोला है, ठीक है, क्या है तो ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, बोला गया है कि चलिए क्या जी ए की परमाणु त्रिज्या एल्यूमिनियम ए एल से कम है, क्यों है, यह बोला गया है। तो साथियों इसका आंसर बात करें तो गैलियम, ठीक है, जी ए मतलब क्या है आपका, गैलियम है, ठीक है, क्या है, गैलियम। तो गैलियम में अतिरिक्त उपस्थित अतिरिक्त टेन डी इलेक्ट्रॉन बढ़ते हुए नाभिकीय आवेश की तुलना में जो है वाद इलेक्ट्रॉन पर दुर्बल परीक्षण प्रभाव डालते हैं। तो साथियों आपका जो राइट आंसर है वो बी होने वाला है, ठीक, क्या है, बी आंसर करेक्ट है। आगे बढ़ेंगे, बोला है कि आयनन एंथैल्पी की आ, जो है अनियंत्रितता पाई जाती है, तो क्या होगा? तो साथियों आपका जो राइट आंसर है अनियंत्रणता पाई जाती है किसमें, तो जो ऑप्शन नंबर ए है एल्यूमिनियम और गैलियम, और साथ में जो आपका ऑप्शन नंबर बी। चले ठीक, क्या सभी साथियों ने यही लगा पाया है क्या? जी हाँ साथियों, आपका आंसर भी जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ बहुत ही सही, यही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। समूह थर्टीन के तत्वों का प्रथम, द्वितीय और तृतीय की आयनन एंथैल्पी का क्रम आपको बोला है। क्या है? आयनन एंथैल्पी का क्रम आपसे बोला गया है। चलिए बताइए जरा कि इसका क्रम क्या होने वाला है और कितना साथी बिल्कुल सही करने वाला है इस क्वेश्चन का आंसर। तो साथियों आप सभी का अगर आया है ऑप्शन नंबर बी, क्या डेल जो है डेल वन एच वन, फिर ये लगातार क्रम से ये H, H two H three बनेगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समूह में नीचे की ओर विद्युत ऋणात्मक पर क्या प्रभाव पड़ता है? घटती है, बढ़ती है, बी से मतलब आपका बेरिलियम से एल्यूमिनियम तक घटती है, फिर जो है आंशिक वृद्धि होती है, या फिर जो है जो है आंशिक में कमी होती है, बढ़ेगी फिर घट जाएगी। बताइए क्या हो सकता है? तो साथियों नोट करिएगा, ये आपका सी करेक्ट होने वाला है, ठीक। क्या होगा? सी करेक्ट होगा। समूह थर्टीन की बात चल रही है यहाँ पर, ठीक। तो बेरिलियम से एल्यूमिनियम तक घट जाती है, फिर आंशिक वृद्धि हो जाती है, ठीक। सी आंसर करेक्ट होगा। क्या साथियों? सी आंसर बिल्कुल करेक्ट होने वाला है। बोरान द्वारा, ठीक है, बोरान द्वारा प्रदर्शित, क्या साथियों, बोरान द्वारा प्रदर्शित कौन सा भौतिक गुण है? यह अत्यधिक प्रकृति में छोटा है, यह अत्यधिक कठोर एवं काला ठोस है, इसके भिन्न अपरूप है, या उपयुक्त सभी होगा।
क्या होगा? तो बोरान के लिए सभी कथन क्या है, सही हैं, मतलब आपका डी करेक्ट है। यह अतिरिक्त प्रकृति में छोटा है, यह अत्यधिक कठोर एवं काला ठोस है, इसके जो है भिन्न अपरूप है, बिल्कुल आपका डी करेक्ट है। बोरान के अतिरिक्त थर्टीन समूह के अन्य सदस्य हैं, मृदु धातु होते हैं या फिर निम्न गलनांक होते हैं, या फिर होगा उच्च विद्युत चालकता होती है, या उपयुक्त सभी होने वाला है। क्या होगा? तो जरा बोरान के अतिरिक्त अन्य तत्व निम्न गलनांक एवं उच्च विद्युत चालकता वाले मुलायम ठोस होते हैं। तो जो आपका राइट आंसर है वो डी ही होने वाला है। ठीक है साथियों, क्या है, डी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं और बोला है कि बोरान के छोटे आकार के कारण किसकी प्रथम तीन आयनन एंथैल्पी का योग बहुत उच्च होता है। तो बताइए जरा, ऑप्शन से सुनिएगा ध्यान से। प्लस थ्री, ठीक है, प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करते हैं, या फिर होगा आपका केवल सहसंयोजिक यौगिक बनाने से, आयनिक यौगिक बनाने से, या विकल्प ए और बी दोनों से ही होगा। तो साथियों नोट डाउन सभी को करना है। अगर आप सभी का आंसर आ रहा है क्या कि प्लस थ्री आयनीकरण अवस्था प्रदर्शित करते हैं, ए तो बिल्कुल सही है, केवल सहसंयोजी यौगिक बनाते हैं ये भी सही है, डी आंसर आपका सही होने वाला है। क्या साथियों, डी आंसर आपका सही होने वाला है, ये आपको नोट डाउन करना है और ध्यान रखना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। चलिए देखिए क्या बोला गया है, क्वेश्चन ध्यानपूर्वक सुनिएगा। बोरान बी थ्री बोरान आयनन नहीं बनाता है क्यों? उच्च विद्युत ऋणात्मकता के कारण, उच्च आवेश घनत्व के कारण, उच्च आयनिक ऊर्जा एवं छोटा आकार के कारण, या उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो साथियों बोरान अपनी उच्च आयनन ऊर्जा एवं छोटे आकार के कारण जो है आयनन नहीं बनाता है। सी आंसर करेक्ट है, उच्च आयनिक ऊर्जा एवं छोटे आकार के कारण। ठीक है साथियों, सी आंसर करेक्ट है। चलिए गैलियम, इंडियम और जो है आपका ये जो दिए दे रहा है, ठीक है, कौन सी आयनीकरण अवस्था दर्शाई जाती है? तो नोट करना प्लस थ्री योम जो है प्लस वन, ठीक, सी आंसर करेक्ट होगा। क्या साथियों, सी आंसर आपका करेक्ट होगा, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्लस वन आयनीकरण अवस्था की स्थायी जो है का क्रम, स्थायित्व का क्रम मतलब स्थायी तत्व का क्रम बोला गया है। तो बताइए जरा, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम, ठीक है, तो जो आपका ऑप्शन नंबर ए है यही आपका सही आंसर होगा, आप सभी लोग नोट करिएगा।
त्रिसंयोजी अवस्था में परमाणु के या परमाणु में केंद्रीय परमाणु के चारों ओर इलेक्ट्रॉनों की संख्या चार, छः, आठ या फिर पाँच, क्या हो सकता है जरा बताइए। तो साथियों इन तत्वों की त्रिसंयोजी अवस्था में अणुओं के केंद्रीय परमाणु के चारों ओर इलेक्ट्रॉनों की संख्या छः होती है। कितने साथियों? छः होती है। तो जो आपका राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक, क्या है? बी हो जाएगा। लुईस अम्ल के, लुईस अम्ल के समान व्यवहार करने की प्रवृत्ति कम होती जाती है और आकार बढ़ता है, घटता है, समान रहता है, पहले घटता है फिर बढ़ता है। तो समूह में ऊपर से नीचे आने पर क्या होता है साथियों? वृद्धि के कारण ही लुईस अम्ल के समान व्यवहार की प्रवृत्ति कम हो जाती है। तो साथियों जो है बढ़ता है आपका सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर क्या है? ए करेक्ट है। चलिए तो ए एल सी थ्री, ठीक है, के द्विलक की ज्यामिति है तो क्या होने वाला है? तो साथियों इसकी ज्यामिति की बात करें तो ये होगा आपका चतुष्फलकीय। क्या होगा साथियों? चतुष्फलकीय इसका राइट आंसर है। और निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो एक आपके लिए क्या रहेगा? डब्ल्यू एच होमवर्क, ताकि आप लोग जो है इसका सटीक से आंसर बताइएगा। ठीक है, सर्च करिएगा और चाहे गूगल से, जहाँ पर भी आप लोग इसे सर्च कर सकते हैं तो सर्च करिएगा इस क्वेश्चन को, और इसका आंसर जो है कमेंट्स बॉक्स में आपको कमेंट्स करना है। साथियों जो भी नया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जो पहली बार चैनल पर विजिट किया है, और फिर आपको अगर हमारी क्लास पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Okay, thank you very much. जय हिंद।